नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। NASA के astronauts Sunita Williams और बुच विल्मोर 2 महीने से भी ज्यादा समय से अंतरिक्ष में फंसे हुए हैं। वह बोइंग स्टारलाइनर के पहले टेस्ट मिशन में सवार होकर International Space Station यानी ISS गए थे। स्पेसक्राफ्ट में खराबी आ गई, तब से दोनों ISS पर भी मौजूद हैं। वहीं NASA उन्हें वापस लाने की तरकीबों पर विचार कर रहा है। इसी बीच अमेरिका के एक पूर्व military space system commander Rudy Ridolfi के बयान ने चिंता बढ़ा दी है। एक बातचीत में रिडोल्फी ने स्टारलाइनर के रिटर्न मिशन में 3 संभावित खराबियों का जिक्र किया है। रिडोल्फी ने कहा है कि अगर खराब अंतरिक्ष यान से वापसी की कोशिश की गई तो भयानक परिणाम हो सकते हैं। उन्होंने 3 संभावित विनाशकारी नतीजों के बारे में बताया है। चलिए आपको बताते हैं कि Sunita Williams की धरती पर वापसी के दौरान यान में क्या खराबी के कारण नतीजे हो सकते हैं। रिडोल्फी के मुताबिक सेफ री एंट्री के लिए स्टारलाइनर के सर्विस मॉड्यूल को कैप्सूल को सही एंगल पर रखना चाहिए। अगर अलाइनमेंट गलत हुआ तो नतीजे भयानक हो सकते हैं। रिडोल्फी ने चेताया कि अगर कैप्सूल सही से लाइन अप नहीं हुआ तो री एंट्री के दौरान या तो ये पूरी तरह जल जाएगा या फिर Space में वापस फेंक दिया जाएगा। अगर सर्विस मॉड्यूल ने कैप्सूल को बहुत ज्यादा एंगल पर रखा तो हीट शील्ड फेल हो सकती है, जिससे भयानक ओवर हीटिंग होगी। रिडोल्फी के मुताबिक पहली संभावना यह है कि स्टारलाइनर खराब थ्रस्टरों और सिर्फ 96 घंटे की ऑक्सीजन सप्लाई के साथ अंतरिक्ष में फंस जाए। ऐसा तब हो सकता है जब कैप्सूल गलत तरीके से री एंट्री करने के प्रयास के दौरान वायुमंडल से टकरा जाए। दूसरे हालात में गलत अलाइनमेंट के चलते अंतरिक्ष यान पृथ्वी के वायुमंडल में री एंट्री करने में फेल हो जाता है, जिसके चलते वह अंतरिक्ष में फंसा रह जाएगा। रिडोल्फी ने बताया कि सबसे खराब स्थिति ये होगी कि अगर कैप्सूल वायुमंडल में बहुत अधिक एंगल पर एंट्री करता है तो अत्यधिक घर्षण के कारण वह जल जाएगा और भीतर बैठे अंतरिक्ष यात्री बाष्पीकृत हो जाएंगे।